तो चिकन भुना ऐसा एक रेसिपी है देखते ही मुह में पानी आ जाता है और खाने में उतना ही टेस्टी है और साथ में पराठा हो जाए तो एक दम जम जाता है रेसिपी और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है तो आज का रेसिपी हमारा चिकन भुना तो चलिए देख आप लोग देख सकते हो यह आप इसा खा सकते हो चलिए पूरा वीडियो देख लेते हैं कैसा बानते हैं चिकन बुना आप सभी को स्वागत है आशा करती हो आप लोग अच्छे हो और अच्छे से रहिए आज हम बनाने बाले है चिकन बुना बनाने के लिए हमने चिकन ले लिया है अब देख सकते हो यह हमने बॉनलेस चिकन और थोड़े से हटी वाली भी चिकन है इसमें ज्यादा करके बॉनलेस चिकन ही है और कॉम हटी वाला है तो यह हमने 700 ग्रम चिकन लिया है चिकन को एक छोटे समें अच्छे से बन ऑट और अंदर तक ड्सछफ भी होएगा था कुछत इसी तरह तो वी उगुणाइंगे है । इसके थ्क्या करने के दो ह Squid Street करने के लिए तोड़े से हल्दी पावडर और हमें लागेगा यह लेमोन का जूस लेमोन का जूस हम डाल देते हैं बस इतना ही डाल के हम पहले मेरिनेशन करेगा उसके बाद हम जो जो मसाला लागे गया आपके साथ हम सेर करने वाले हैं और यह बहुत ही टेस्टी लगता है आप लोग पर प्लीज चैनल को सब्स्क्राइब कर लिएगा और साइड में जो बेल आइकन है वह भी प्रेस कर जीज़ेगा जब भी मैं नएने वीडियो अब लोगों को पूरण मिल जाएगा देखने के लिए तो आप लोग वीडियो ज्यादा से ज्यादा से शेयर किजिए और हमारे च सब्सक्राइब कर लिए है तो हमने इतना ही डाल का मैंने अभी किया है उसके बाद हम एगेज करके आपको बताते जाएंगे पूरा वीडियो लास्तों देखते रही है तो अभी आपको पताते लिए और फटा-फट बंता लिए तो चलिए अभी हम ढखके राख देते 10 गुंट 10 मbंटा टाइंव नहीं रहे तो फंदरा मिनिटे राक सकते हैं थां मळात रींडर करके 5 मिनिट हो गया है अभी हम क्या करेंगे एक मसाला तयार करूंगे तो मसाला में हमें ले लिए हैं देखे ज़िए चोटा इलाइचि आमने चार लिए और यह हमने काली मीरी कालिमिरे दसमादर ले लिए हैं और थोड़े से हमने जाने की एक लोले हैं और इसे हमें धंगळफूल हैं आप लोग क्या बॉले हमें कमेंट करके जरूर बताएगा जानते है टो आप लोगों मौलूम है your कमेंट करके जुरूर बताइए इसका नाम क्या है तो चलिए ये सारे मसाला को हम क्या करेंगे ड्राइए रोस्ट करके इसे अच्छी तरफ पीज के लिए लेंगे तो पहले हम ड्राइए रोस्ट करेंगे तो चलिए गैस के तरफ चलते हैं तो हम कड़ाई बिठा दिया है कड पहले हम सब मसाला डाल दिये हैं डालके मसाला को आइसा पड़ाई में थोड़ा अचा ग्यास का एकड़म धीमा करके हमें मसाला को ड्राइड रोस्ट करके देना है एकड़म अच्छी तरह भूनना है तभी यह मसाला का खुष्प आएगा हमें भूना चिकन बना रहे तो बिखं के लेंगे आपनी निगे का मसाला लाल मिर्ची पहल थे गोड़ायगा है तो शेसके यक्ड़ में हैं तो एक दम बारिक करके फिश्की लेना हो और ये मस्या प्रिंजा缶 कर सकते हैं। वम्हिम कोई भी ड्राइद सम्जों आप सब्चि बना रहे हो चिकन बना रहे हो मर्टन बना रहे हो जो भी सा थे मसाला यूज़ कर सकते हो कि यह बहुत बड़ी आ लगता है चलिया और जो जो समघरी लागेगा हम दिखें लिखे करके तो यह हमने लिसं लिये है लसुन पेस्ट लागेगा और थोड़े से अखा लसुन में लिए है यह भी हमें लागेगा और ग्रिन चिल्ली का पेस्ट आउमने के लिए है वह लगेगा हमें और हमने एक टमेटो को बड़े साइज का टमाटर को हमने प्यूरी करके लिए हैं आप कभी भी लीजिए तो गाउव वाला जो टमेटो मिलता है आप ठंडी के टाइम में चक्री वाला टमेटो आ रहा है वह टमेटो आप लीजिएगा बहुत ही बड़िया टेस्ट आता है उसमें तो हमने वह टमेटो लिया है और इसे हम अच्छी तरह पेस्ट कर के लिए लिए और हमने तीन बड़े साइज का ओनियूं लिए है देखिए राव चिल सरी हमने जो चिकन बना रहा है तो उसमें यह अनियूं ज्यादा लगेगा इसलिए ह तो हमने तीन ओनियोन बड़े साइज का काटिंग करके लिए लिए है और हमें लगेगा दही यह इतना नहीं लगेगा हमने टू टेबल स्कून लगेगा हमें तो चलिए पहले हम ग्यास चालू करते हैं भूना चिकन बनाने के लिए तभी भी प्यास थोड़ा ज्यादा ही जीडिया है वह डाल देए है तो जीरा फोड़ासा लाल करके उनना है खुस्मुन आने तथे बून है अच्छी तरह लें तो देखिए अच्छी तरह भूनके कौन होगिआ है अवी हम अनियोन डाल देतें हैं उनियोन समीवें इसके नंपल मैं और उनियोन अपला साह मनें है तो चलिए हम आद्रफ पेस्ट ऐन टेबल स्पून हम डाल दिये हैं और डालेंगे आम लुसून पेस्ट यह भी आम वान टेबल स्पून मु लिआ ताय मैं तो टाल करह से ख्लाति हें, यह सार से ख्लों पर मसाला को खुष्पूअनंबार दाना है तो लशून और आत्रोग का जो रॉस्मेल ओ चला गया है अभी अच्छा खुस्पू आ रहे है भूनके हो गया है अभी हम डालेंगे 1 टेबर स्पून गिरीन चिली का फेस्ट यह हम डाल देते हैं तो यह स्पाइसी आप जितना खाना पसंद करोगे वो हिसाप से डालिएगा मासाला पसंद करोगे वो तो यह स्पाइट कर देते हैं पूमेट्टू प्यूरी इस हम एड कर देते एं त्ळोड़े प्रत्रटे हमें गूलन के हम तो स्पाइट कर देते हैं ओर ठोडे दे वोगो Caitlin रुटый कर दिए हैं और थोडे दर हम घृल लेते हैं तो देखिए टॉमेटू भून गया है, साइट साडी में तेल चोड दिये हैं, तो आभी हम एड़ करेंगे, एक कास्मीरी रचिली पाउडर, उन्टेबू स्पून यह हम एड़ कर देते हैं, आभी हम कास्मीरी रचिली पाउडर इसलिए एड़ कर रहे हैं, पहले आप के रहे हैं तो यहहां फोड़े जुनेंगे, इसके बाद हम एड़ कर देगे रचिकन अम एड़ कर देंगे, यह कर देखिए यह हम एड़ कर दिये हैं, यह हम्रे हितकर सब्सक्रम की ए देखिए चिकन थे प्र में मसाला के साथ ऐसा गुनना है आठी तरा प्र Пос Alors, और चिकन के साथ में हमने आलू वि estão करेंगे इस अब यो आने लगा है तो ये आलू हमने थोटे अलू लिएया अब देख सकते हों थे और देख साथ छल्वियो कि चिकन के साथ और भूना जोने बणा वेना आलू तो आची तरह जो के साफ करके हलदी और नमग लगा के रख्ये थे लिए इसका अंदर तौब नमग चला गया हलदी भी चला गया और चिकन के साथ में अच्छी तरह भूनते हैं एतना भूनगे इसका टेस्ट उतना भढ़िया रहे तो इसी कि ढांबगो chrom के जलना ऐस्य वहारी और सबितने तर भून के लो जोचान और रहएं दोनगे, mentre जला को बोड़ देते हैं उसके बाद धिरी धिर्या इसा भूनते जाएगा तो गैस पे जब तक चिकन भून रहा है तब तक हम एक मसाला रेडी कर लेते हैं तो मसाला में हमने बताया था दही लगेगा तो यह हमने दही लिए है टू टेबल स्पून दही लेके दही को अच्छी तरह हमने फेट लिए है अभी हम क्या करेंगे जुरू सुख्य मसाला हम भून के रखे थे और इसे हम पीश लिए थे यह हम टू टेबल स्पून इसमें डाल लेते हैं यह तो यह मैं टाल दिये हैं फूट टेबल स्पून डालके हम दही के साथ में अच्छी तरह मिला देते हैं तो यह हमें लास्ट में लागेगा आप ही नहीं तो आप वीडियो देखते रहे हम कब डालेंगे मसाला तभी आपको पता चलेगा और भूना चिकन तो अच्छी तरह ऐसा गैस का फ्लेम एक दम स्लो करके भूनते भूनते इसे रेसिपी को पकाना है तभी बोला जाता है भू पानी छोड़ा है और इसी तरह धकन लगाके और चला चला के यह गून गून के इसा भूनना है चिकन को क्यूंकि पानी हमें जरुरत पड़ेगा तो लास्ट में पानी आड़ करेंगे अभी अभी आइसा ही धकन लगाके अब गैस का फ्लेम एक डम स्लो करके हमें गून के इसी त्रवा इसा भोंन के पकाना यह लोड़ी नए ऐखना स्थम हुआ है और भी थोड़ा कंशी लगालो tantasI चिकन भी देख लेते हैं तो देखिए चिकन भी हमारा शॉप्ट हो गया है और भी थोड़ा सा में पताना है तो इसी स्पेज में हम यह जो हमने अख़ा लोसुन रखेते हैं यह हम डाल देते हैं इसमें यह बहुती बढ़िया लगता है टेस्ट ऐसे डालने से दाल के हम सारे कफिची ज़िए अख्छी यह नहीं मिला देते हैं और मिश्ट करह करके रखे ते दैंते हैं तो देखिए हम डाल देखें जाटम देते हैं युम्निष कलर सब्सक्सटर्ड तแลier ये तक तो इसका कालर सबिस्स? और भी द्हकण लगा के क हावा या पका लेते हैं य आखिछ टरां स्कृत करदिये हैं और-वि 2020 के लिए वहले मसाला का पानी में कम थोड़ी से स्थे जायदा निंए थोड़ा ते हमेर अई रहा पर कर दिया अच्छी तरफ बहा एक दांगे लेते हैं कियार से अची तरफ और शॉड़ दिया विखहे एकदम सच पनल देखी अंग देख है और अलुभी देखुग देखिचे हैं देखिए आलू भी एक्तम अच्छी तरोड शॉप्ट हो गई है आप देख सकते हो तो आप एक्तम गुना चिकन तयाँ है आपि लास्ट हमश्च क्फिनि इसेग हम हरी धनिया डाल देते हैं उप़ से दालके निला देते है देखें हम फ्लेटिंग करके अबसे निलते है तो देखें ए एकदम बढ़िया है और खाने में उतना ही टेस्टी है और इसा ढ़कन लगा के हमें पकाने को टाइम लगा है 15-20 मिनिट तप अब बढ़ा है आप ने पखान भुना हमारा एकदम रेडी हो गया है आप लोग देख सकते हो देखने में जितना ही बढ़िया लग रहा है खाने म और बहुत बढ़िया लगता है आप लोग घर पर जरूर एक वाट ट्राइ कीजिएगा और कॉमेंट सेक्षमेंट में जाके हमें बताइए ये रेसी भी आप लोगों को कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक, शेर, कॉमेंट जरूर कीजिएगा और जो लोग हमारे चैनल में नए हो, प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिएगा और साइड में जो बेल आइकोन है वो भी प्रेस कर दीजिएगा जब भी नए नए वीडियो एपलेट करोंगी आप लोगों वो तुरण मिल जाएगा देखने के लिए आप लोग का किमती टाइम हमें देने के आप सबी को बहुत बहुत शुक्रिया फिर मिलते हैं नए और धमा के दार लेसीप के साथ तब तक पे लिए सब लोग अच्छे से रहें